अपनी फिल्मों से उन्होंने ऐसे डायलोग को इज़ाद किया है जो लोगों के सिर्चर बोलते हैं तो वहीं अपने करियर में उन्होंने कई ऐसी फिल्मों में काम किया है जो सूपर हिट रही है अब आप सोच रहे होंगे कि हम एक बार फिर से उनके आक्टिंग को लेकर बात करने वाले हैं तो दोस्तों नहीं आपको बोर नहीं करते हैं यहां हम उनसे जुड़ा ऐसा रास खोलने वाले हैं जिसके बारे में सुनकर आपकी बोर यह दूर हो जाएगी बता दें कि हम करने वाले हैं सनी देओल और अमिशा पतेल के बेटे के रास का खुलासा चौक गरना कि इन दोनों का बेटा कैसे हो सकता है तो बता दें कि दोनों का बेटा इतना बड़ा हो चुका है कि फिल्म में एंट्री करने वाला है दरसल यहां हम बात कर रहे हैं उनकी फिल्म गदर के बारे में फिल्म गदर एक प्रेम कदा हर किसी को याद होगी फिल्म में बॉक्स ओफिस पर खूब धमाका किया था तो वहीं फिल्म में उनके बेटे जीते का किरदार निभाया था उतकर शर्मा ने अगर एक नजर डाली जाए हाल ही पर तो बता दें कि सनी और अमिशा का ओन स्क्रीन बेटा इतना बड़ा हो चुका है कि फिल्म जीनियस से करने वाला है एंट्री नेक्स्ट नाइन निउस रूम से चित्रा की रिपोर्ट अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या पर स्क्रिप्ट राइडर तो हमें संपस कर झाल